अभी हम करेंगे problem number two of set off and carry forward from CA inter study material. Basic rule आपको याद है ना, इंटर सोर्स एडजस्टमेंट, बाद में इंटर हेड एडजस्टमेंट और सेट ऑफ का रूल और कैरी फॉरवर्ड का रूल क्या है, ठीक है। What is the order of set off और कैरी फॉरवर्ड कितने साल तक कर सकते हो, चार रूल आप अच्छे से याद रखो। चलो हम लोग problem करने जा रहे हैं। जब भी problem करेंगे आपको रूल्स अच्छे से याद रहना चाहिए, मैं बार बार मैं रिपीट नहीं करूँगा, तुमको याद रहना चाहिए। पहला आपको ये देखना है, ये सब प्लस में, ये प्लस में है, सैलरी प्लस में है, हाउस प्रॉपर्टी माइनस में है, income from non speculative minus में है, स्पेकुलेटिव भी करते हैं बाइंग एंड सेलिंग और stocks and share without taking actual delivery, four thousand का लॉस है, शॉर्ट टर्म में लॉस है, लॉन्ग टर्म में गेन है, ठीक है। आपको ये डिसाइड करना है कौन लॉस किससे एडजस्ट कर सकते हैं, माइनस को कौन मदद कर सकता है। तो क्वेश्चन ये है, हम लोग हाउस प्रॉपर्टी को सैलरी से एडजस्ट कर सकते हैं, यस और नो? हाउस प्रॉपर्टी को सैलरी से एडजस्ट कर सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो हाउस प्रॉपर्टी का जो चौबीस हज़ार है सैलरी से एडजस्ट हो जाएगा, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। हेड एडजस्टमेंट, हाँ head. Income from non speculative में लॉस है और स्पेकुलेटिव में भी लॉस है। याद करो बेटा, नॉन स्पेकुलेटिव में लॉस रहेगा तो रूल्स याद है, याद करो मैंने बताया था कुछ कुछ ऐसा बताया था, एक है स्पेकुलेटिव, दूसरा है नॉन स्पेकुलेटिव, है ना, एक है स्पेकुलेटिव, दूसरा है नॉन स्पेकुलेटिव। स्पेकुलेटिव का लॉस इससे एडजस्ट नहीं कर सकते हो और नॉन स्पेकुलेटिव का लॉस इससे एडजस्ट कर, मतलब ये माइनस में ये प्लस में तो तुम एडजस्ट नहीं कर सकते हो, लेकिन ये माइनस में ये प्लस में तुम एडजस्ट कर सकते हो। लेकिन फिलहाल नॉन स्पेकुलेटिव का लॉस है लेकिन स्पेकुलेटिव का प्रॉफिट है ही नहीं, तो सोर्स नहीं हो सकता है, दोनों माइनस में तो सोर्स नहीं हो सकता है, तो सॉरी उसके लिए तो हम लोग हेड करेंगे। जब सोर्स नहीं होगा तो हेड करेंगे, हेड भी दूसरे से नहीं हो सकता है। नॉन स्पेकुलेटिव का लॉस सैलरी से एडजस्ट हो सकता है क्या? नहीं सर, याद करो रिस्ट्रिक्शन, नॉन स्पेकुलेटिव का जो नॉन स्पेकुलेटिव बिजनेस का जो लॉस होता है वो सैलरी से एडजस्ट नहीं हो सकता है। हाउस प्रॉपर्टी से हो सकता है लेकिन हाउस प्रॉपर्टी है ही नहीं। कैपिटल गेन से हो सकता है लेकिन कैपिटल गेन में आपस में वो लोग मारा पेटी कर रहे हैं, क्योंकि शॉर्ट टर्म का लॉस लॉन्ग टर्म से एडजस्ट हो जाएगा तो कैपिटल गेन बाहर नील बचेगा, तो कैपिटल गेन भी नहीं है, अदर सोर्सेज भी नहीं है, इसीलिए ये कैरी फॉरवर्ड हो जाएंगे। कौन? ये भी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, ये भी कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, कैरी डाउन हो जाएगा।
समझ में आ रहा है? तो इसका मतलब, इसका मतलब कोई और है नहीं, नॉन स्पेकुलेटिव को सैलरी से मदद मिलेगा ही नहीं, हाउस प्रॉपर्टी है ही नहीं, बिजनेस में और कोई है ही नहीं, कैपिटल गेन में कोई है ही नहीं, क्योंकि शॉर्ट टर्म एडजस्ट कर रहे हैं लॉन्ग टर्म से। तो ये जो है कैरी फॉरवर्ड होगा, ये भी कैरी फॉरवर्ड होगा, क्लियर। और इनका जो बाकी जो नहीं मिला वो भी कैरी फॉरवर्ड होगा, क्लियर। अब मैं बताता हूँ इसको प्रेजेंट कैसे करेंगे। Mister B a resident individual furnish the following assessment for the previous year, मतलब assessment year 21-22, compute the total income. तो हेडिंग लिख देना computation of total income, computation of total income, total income तक जिंदा पहुंचना है। Computation of total income of mister B for the assessment year, क्या हमारा असेसमेंट ईयर है 21-22, ठीक है सर। और कॉलम बना लेना, डबल कॉलम, सुन रहे हैं, डबल कॉलम बना लेना, इनर आउटर, पर्टिकुलर्स रुपीज। चलो मैं वापस बता रहा हूँ, सैलरी हाउस प्रॉपर्टी सैलरी से एडजस्ट होने वाला, ये जो हाउस प्रॉपर्टी है सैलरी के घर में जाने वाला है, तो सैलरी को पहला प्लस वाला लिख लेंगे। अगर पहला प्लस वाले को लिखो तो लिखेंगे इनकम फ्रॉम सैलरी, बरोबर, पहला प्लस मतलब इनकम, तो इनकम फ्रॉम सैलरी कितना लिखो बेटा, इनर में 45,000। इससे किसको एडजस्ट करेंगे, हमने हाउस प्रॉपर्टी को एडजस्ट किया, less loss from house property, house property का लॉस कितना था 24,000, पूरा एडजस्ट हो जाएगा। तो आंसर आउटर कॉलम में कितना बचेगा बेटा, माइनस कर दो, 45 माइनस 24, 45 माइनस 24, आंसर आता है 21,000। तो 21,000 is the final answer of the salary. आगे बढ़ते हैं, नॉन स्पेकुलेटिव और स्पेकुलेटिव अकेले अकेले कहाँ जा रहे हो, अगले साल जा रहे हैं हम लोग, नेक्स्ट ईयर के लिए जा रहे हैं। तो नॉन स्पेकुलेटिव और स्पेकुलेटिव दोनों कैरी फॉरवर्ड होंगे, क्योंकि इनको मदद करने वाला कोई भी नहीं दूर दूर तक। इनकम फ्रॉम बिजनेस, अब जब इनकम फ्रॉम बिजनेस लिखा हमने तो उसमें दो दो बिजनेस है, इनका दो दो बिजनेस है। पहला लॉस, लॉस फ्रॉम कहाँ से, नॉन स्पेकुलेटिव, नॉन स्पेकुलेटिव मतलब नॉर्मल बिजनेस जो स्पेकुलेटिव नहीं है। हाँ, loss from non speculative business कितना लॉस हुआ था बेटा, 22,000 का लॉस हुआ था। तो 22,000 लिखने का, बाहर आंसर नहीं लाएगा, बाहर आंसर नहीं लाएगा, लेकिन इसके नीचे ब्रैकेट में इंस्ट्रक्शन लिखने का कैरी फॉरवर्ड, क्या लिखना है, carry forward for the next assessment year, carry forward for the next A Y, अगला ए वाई में कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस क्या हुआ, लॉस फ्रॉम नॉन स्पेकुलेटिव कैरी फॉरवर्ड हुआ, समझा? ये माइनस में था, ये ब्रैकेट मतलब माइनस, ये एडजस्ट हो गया। आगे बढ़ते हैं। ऐसी लॉस फ्रॉम और एक लॉस था, लॉस फ्रॉम किधर से, देखो क्वेश्चन में, loss from spec, loss from speculative business चार हज़ार, वो भी कैरी फॉरवर्ड होगा चार साल के लिए। Loss from speculative, loss from speculative business चार साल के लिए कैरी फॉरवर्ड होता है। कितना था वो? चार हज़ार, माइनस में, माइनस मतलब लॉस हुआ, कारण लिख देना, carry forward for the next assessment year, next A Y के लिए कैरी फॉरवर्ड होगा। फिर घूम फिर के बिजनेस का आंसर बाहर कितना आएगा? नील आएगा बेटा। ओके, तो बेटा सैलरी का आंसर आउटर में ट्वेंटी वन थाउजेंड है, बिजनेस का आंसर नील है, क्योंकि दोनों कैरी फॉरवर्ड, दोनों एक दूसरे को मदद नहीं कर सकते। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। शॉर्ट टर्म का लॉस लॉन्ग टर्म से एडजस्ट हो सकता है, याद करो मैंने बताया था, लेकिन लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म से एडजस्ट नहीं होता है, बरोबर ना। तो शॉर्ट टर्म एडजस्ट हो जाएगा लेकिन उतना नहीं एडजस्ट हो पाएगा, बाकी कैरी फॉरवर्ड होगा। शॉर्ट टर्म का जो पच्चीस हज़ार है उन्नीस हज़ार से एडजस्ट नहीं हो पाएगा, बाकी जो छः हज़ार है वो कैरी फॉरवर्ड होगा, ठीक है। तो पहला कभी भी ना लिखेंगे कैपिटल गेन, क्या लिखेंगे? कैपिटल गेन। पहला कभी बेटा पॉजिटिव वाला लिखना, पॉजिटिव वाला कैपिटल गेन। पॉजिटिव कौन है इसमें देख लो एक बार, पॉजिटिव कौन है? लॉन्ग टर्म पॉजिटिव है, देखो जहाँ प्लस बना उसको पहला लिखने का, तो long term capital gain, long term capital gain, long term capital gain में प्रॉफिट है, कितना प्रॉफिट है बेटा? उन्नीस हज़ार प्रॉफिट है। अब इससे कौन एडजस्ट होगा? Less, less short term capital loss, short term capital loss, पूरा फुल फॉर्म लिख देना आप। कितना? उन्नीस हज़ार ही एडजस्ट हो सकता है, लेकिन था कितना? Short term capital loss of twenty five thousand. तो बोलने का कारण, बोलने का बैलेंस, जो बैलेंस है ना, बैलेंस कितना बचा? Six thousand is carry forward for the next A Y, for the next A Y, next A Y में एडजस्ट होगा, ठीक है। तो आंसर आउटर में कितना आएगा? नील। और अदर सोर्सेस कुछ है क्या बेटा? नहीं है, तो ठीक है, एडलेस करेंगे तो फाइनल ग्रॉस टोटल इनकम आता है ट्वेंटी वन थाउजेंड, इसको बोलेंगे ग्रॉस और total income, G T I, gross total income. कोई डिडक्शन है क्या? नहीं है, तो दिखावा के लिए लिखो less deduction under chapter six है, डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स ए कितना? नील। तो what is the total income, taxable income, total, total income कितना आएगा? अब टोटल इनकम कितना आएगा? ऑफकोर्स ट्वेंटी वन थाउजेंड आएगा। ओके, एज्यूम करता हूँ समझ में आया। फिर से बोलता हूँ, पहला प्लस बना लो कौन कौन है और कौन कौन माइनस और ब्रैकेट दिया रहेगा। आपको ये डिसाइड करना माइनस किससे एडजस्ट हो सकता है, ठीक है। आपको ये डिसाइड करना है कौन सा माइनस किससे एडजस्ट कर सकते हो। तो हाउस प्रॉपर्टी का हम लोग सैलरी से एडजस्ट कर लिए, अलाउड है। नॉन स्पेकुलेटिव और स्पेकुलेटिव एडजस्ट नहीं हो सकता है, इसीलिए कैरी डाउन होगा, क्योंकि कोई और हेड ही नहीं है हेड में, हेड में और कोई हेड में इनकम ही नहीं है और सैलरी से होता ही नहीं है बिजनेस का। शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म से एडजस्ट हो गया, बाहर नहीं लोगे तो बैलेंस कैरी डाउन हो गया। एज्यूम करता हूँ समझ में अच्छे से। चलो bye bye, thanks for watching the video बेटा।